हम डाटे की डिस्ट्रीब्यूशन की बात आगे चलाएंगे और पिछली एग्जांपल जो इससे पिछले मॉड्यूल में ली थी उसी को लेके आगे बढ़ते हैं। हमने जब उस डेटे को डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट किया या ग्राफ की सूरत दी थी तो इस तरह की एक डिस्ट्रीब्यूशन आपके सामने आई थी। ये डिस्ट्रीब्यूशन Normal Distribution कहलाती है। अगर आप इसको इसके सेंटर की वैल्यू से ग्राफ को यूँ फोल्ड करें और ये ग्राफ एक दूसरे के ऊपर इसके दोनों हिस्से सुपर इम्पोज हो जाएं, बिल्कुल एक दूसरे के ऊपर फिट आ जाएं, तो हम कहते हैं कि ये Normal Distribution है। ये उसकी ग्राफिकल शेप को देख के फैसला करने की बात मैं कर रहा हूँ कि आपने ये कर्व है, इस कर्व को बिल्कुल सेंटर से दो बराबर हिस्सों में तकसीम करिए और फिर आप इसको फोल्ड कर लें तो ग्राफ की अगर एक साइड की लाइन दूसरे साइड की लाइन के ऊपर पूरी तरह फिट आ जाए तो हम कहते हैं कि ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डाटा है। ये उसकी ज़ाहिरी सूरत है। स्टैटिस्टिकल शक्ल में इसको कैसे देखना है ये मैं आपको अभी इससे अगली स्लाइड में दोबारा से बताता हूँ। आप देखिए कि ये जो कर्व मैंने पहले वहाँ आपको दिखाया ये उसी तरह का कर्व है, और अगर मैं इसको सेंटर से जो लाइन आ रही है जो इसके नीचे ज़ीरो लिखा हुआ है एक्स एक्सिस पे, ये इसका सेंटर पॉइंट है। अगर आप इस लाइन के गिर्द इस ग्राफ को फोल्ड कर दें तो ये ब्लू लाइन, इधर वाली ब्लू लाइन उधर की ब्लू लाइन के ऊपर बिल्कुल सुपर इम्पोज हो जाएगी, फिट आ जाएगी। तो मैं कहता हूँ ये डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। लॉ ऑफ नॉर्मेलिटी जो है या लॉ ऑफ नेचर जो है वो ये कहता है कि आप दुनिया की कोई भी पॉपुलेशन उठा लें किसी चीज़ से मुतल्लिक, मिसाल के तौर पे आप दुनिया का डाटा ले लें ज़हीन ज़हानत के लिहाज से लोगों का, आप किसी भी रिप्रेजेंटेटिव सैंपल पे आप लोग सिलेक्ट करें, उनकी आप डिस्ट्रीब्यूशन निकालें कि उनकी ज़हानत के लिहाज से उनको देखें, तो आपको एक्सट्रीमली ज़हीन लोग बहुत थोड़े मिलेंगे, आपको एक्सट्रीमली डल लोग भी बहुत थोड़े मिलेंगे, आपको ज़्यादा लोग जो हैं वो एवरेज ज़हानत के मिलते हैं। आप इसी तरह लोगों के कद जो हैं वो नाप लीजिए, एक बहुत लार्जर सैंपल लीजिए या पूरी पॉपुलेशन ले लीजिए और उनके कद नापिए, उनमें से एक्सट्रीमली हाई जो है उसका हाइट उसके भी लोग कम होंगे और एक्सट्रीमली लो के भी कम होंगे। दरमियान में लोगों की तादाद ज़्यादा होगी, यानी एवरेज हाइट के इर्द गिर्द लोगों की तादाद ज़्यादा है। और ये मैंने सिर्फ दो मिसालें आपके सामने रखी, आप कोई भी एग्जांपल ले लीजिए जी, आप रास्ते में चलते हुए दरख्तों की हाइट देखना शुरू कर दें, किसी एक ख़ास ख़ास किस्म का दरख्त लें और उसकी हाइट देखना शुरू कर दें, आपको मुख्तलिफ हाइट के दरख्त मिलेंगे। आप उन सब की हाइट नोट कर लें कागज़ पे, ग्राफ बनाएं, तो लॉ ऑफ नेचर ये कहता है कि वो Normal Distribution बनेगी। Normal Distribution को अगर मैंने स्टैटिस्टिकली देखना होगा तो मैं कहूँगा कि मैं अगर इस पूरे ग्राफ को चार हिस्सों में तकसीम कर दूँ, चार बराबर हिस्सों में, यानी 25 परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट और 25 परसेंट, चार बराबर हिस्से ग्राफ के हो गए। और इसको आप बुनियादी तौर पे ये जो इसके क्वार्टाइल्स कहते हैं, क्वार्टर है ना, चार हिस्से कर दिए तो ये क्वार्टाइल्स बन गए। इनमें अब अगर एक्सप्लेन किया जाए नॉर्मेलिटी को तो ये है कि अगर आपके ज़ीरो के इस साइड पे एक हिस्सा और ज़ीरो के इधर एक हिस्सा, यानी एक, अब उसको मैं स्टैट्स की टर्म में कहता हूँ, सेंटर से एक डेविएशन, एक क्वार्टर राइट और एक क्वार्टर लेफ्ट जो स्पेस बनेगी, अगर आप देखें तो दुनिया का कोई भी नॉर्मल डाटा जो है उसका तकरीबन 68 परसेंट डाटा इसमें आएगा। यानी एवरेज हाइट, एवरेज से एक क्वार्टर ज़्यादा और एक क्वार्टर कम, अगर आप इतनी रेंज रखें तो आपके अड़सठ लोग इस डाटे में इस जगह आएंगे। मतलब मैंने सौ लोगों से लेट से हाइट नापी, सौ लोगों में से अड़सठ लोगों की हाइट इस गैप के अंदर आनी चाहिए, इस उसकी वैल्यू इसके अंदर आएगी। फिर उसके बाद जो इससे बाहर जाएंगे तो आपके पास तकरीबन चौदह परसेंट इधर और चौदह परसेंट थर्ड क्वार्टर आप नोट करिए इस ग्राफ में, जो आपका थर्ड क्वार्टर बनता है प्लस वन और प्लस टू के दरमियान, माइनस वन और माइनस टू के दरमियान जो स्पेस है, इनमें दोनों तरफ हर एक जगह तकरीबन चौदह परसेंट लोग इधर और चौदह परसेंट इधर, तो तकरीबन आपके पास ट्वेंटी एट परसेंट लोग जो हैं वो इस इन दोनों क्वार्टर्स में फिक्स होंगे। अट्ठासठ परसेंट दरमियान में आ गए, यानी ज़ीरो से प्लस वन और माइनस वन के दरमियान सिक्सटी एट परसेंट, फिर मज़ीद चौदह परसेंट प्लस वन प्लस टू के दरमियान, चौदह परसेंट माइनस वन और माइनस टू के दरमियान, तो ये तकरीबन अट्ठाईस परसेंट लोग दोनों तरफ यहाँ फिट हो गए। और इसके बाद जो इससे ज़्यादा हाइट या इससे कम हाइट के लोग हैं वो तकरीबन दो परसेंट एक तरफ हैं और दो परसेंट एक तरफ हैं, चार परसेंट वो बनते हैं। इन सारों को आप ऐड करें तो ये हंड्रेड परसेंट की डिस्ट्रीब्यूशन है, यानी आपकी पॉपुलेशन में सौ फीसद लोगों की डिस्ट्रीब्यूशन बनाई जाए तो वो इस तरह से बनती है। तो स्टेटिस्टिकली अगर मुझे ये असेस करना हो कि डाटा नॉर्मल है या नहीं है तो मैं उसका ये ग्राफ बनाऊंगा।
और ग्राफ बनाने के बाद देखूंगा कि उसके जो प्लस वन माइनस वन यानी मिडल पॉइंट के गिर्द एक डेविएशन राइट पे एक डेविएशन लेफ़्ट पे जो स्पेस है, अगर आपके टोटल डाटा का 68 परसेंट डाटा इन दो जगहों के दरमियान आ जाता है और फिर 14-14 परसेंट उससे अगले क्वार्टर्स में आता है, 2-2 परसेंट उससे आउटर क्वार्टर्स में आता है, तो मैं कहूँगा ये डाटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। एब्सोल्युटली नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड डाटा दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करता, क्योंकि चांस ऑफ एरर हमेशा रहता है। तो आपके पास प्रैक्टिकली स्पीकिंग शायद नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डाटा इस तरीके से strictly normally distributed data practically कभी ना हो पाए, लेकिन थ्योरेटिकली ये डिस्ट्रीब्यूशन होनी चाहिए। अब इसके जितना करीब हो सकेगा उतना ही वो नॉर्मल डाटा कहलाएगा, इससे जितना दूर चलता जाएगा तो वो नॉर्मल नहीं रहेगा। नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डाटे की एक और सिफत आप देखेंगे तो वो ये है कि अगर आप उसका मीन, मीडियन या मोड निकालें, तीनों एक ही जैसे एक ही नंबर आएगा। स्लाइड पे जो आप एग्जांपल देख रहे हैं, मेरे पास एक डाटा सेट है जिसमें नंबर है one one two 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 और फिर दो दफ़ा तीन है। इस डाटे का मैं अगर मोड निकालूं तो मोड क्या चीज़ होती है, जो सबसे ज़्यादा दफ़ा नंबर आया। अब देखिए इस डाटे में सबसे ज़्यादा दफ़ा दो आ रहा है तो दो इसका मोड हो गया। इसका मीडियन का मतलब क्या होता है कि आप इनको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में नंबरों को तरतीब से लिख लें और फिर देखें मिडल में कौन सा नंबर आ रहा है। तो हमने इसको लोएस्ट नंबर से हाईएस्ट नंबर की तरफ तरतीब दी, वन वन सबसे छोटा नंबर था, तो उसके बाद टू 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 और फिर थ्री और थ्री लिखा। अब मैंने ये क्योंकि टोटल नौ नंबर है मेरे पास डाटा में, चार नंबर मैंने राइट से छोड़ दिए, चार लेफ्ट से छोड़ दिए, दरमियान में टू आ रहा है, तो इसका इसका मतलब मीडियन भी टू आ गया। अब आप इसी डाटे का मीन निकाल लें, इन सबको ऐड करें, one plus one two, two plus two four, four plus two six, six plus two eight, eight plus two ten, ten plus two twelve हो गया, और फिर उसके आगे ट्वेल्व में थ्री ऐड किया फिफ्टीन, फिफ्टीन में थ्री ऐड करें तो आपको एटीन आता है, और एटीन को आप नाइन, ये टोटल नंबर है, नाइन से डिवाइड करें तो फिर टू आएगा। आपने इस डाटे का जो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डाटा होगा उसका आप मीन निकाल लें, चाहे मीडियन निकाल लें, चाहे मोड निकाल लें, वो एक सेम नंबर आएगा। तो अगर आपके पास ग्राफ मौजूद नहीं है तो आप उसके इस तरीके से भी आप उसका मीन मीडियन मोड निकालें, सेम आ जाए तो आप बगैर ग्राफ देखे भी कह सकते हैं कि ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डाटा है। तो इसके बाद अगर डाटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ना हो तो उसकी सूरतें क्या हो सकती हैं, इसके बारे में मैं आपसे अगले मॉड्यूल में बात करता हूँ।